Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज की वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स लॉयर्स को लेकर देने वाली हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई वकील किसी सिचुएशन में फंस जाता है तो उसके साथी वकील और कोर्ट में जितने भी वकील होते हैं वो उस वकील को बचाने लगते हैं और बचाना भी चाहिए। एक बहुत बड़ी रूलिंग Supreme Court के द्वारा दी गई है। इसमें Supreme Court ने कहा है कि कोई भी वकील ऐसी पिटीशन पर साइन करता है जिसमें किसी भी तरह के अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया गया है, जिस भी वकील ने साइन किए हैं या जिसने भी वो पिटीशन ड्राफ्ट की है उसके ऊपर contempt of court का चार्ज लगेगा, या जिस भी वकील ने उसमें साइन किया है तो वकील के ऊपर भी contempt of court का चार्ज लगेगा। इसमें मामला ये था कि Supreme Court में एक केस के अंदर कर्नाटक हाई कोर्ट के ऑर्डर को लेकर ड्राफ्ट में अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल किया गया था, जिसमें अन्य वकीलों ने भी अपने साइन किए थे। ये special leave petition Supreme Court में फाइल की गई थी जिसमें साइन किए गए थे। इसी को देखते हुए Supreme Court ने ये रूलिंग पास करी है कि अगर कोई भी वकील ड्राफ्ट में अपमानजनक शब्दों के ऊपर साइन करता है तो उसे contempt of court के तहत कार्यवाही की जाएगी। इस आर्टिकल का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।